जिया है नूँ प्यारे विद्यारतियों इंगलिश मीडियम दी एट क्लास दी मैथ दी बुक चैप्टर नमबर 11 डिरेक्ट एंड इन्वर्स प्रपोर्पोर्शन्स एक्सराइज 11.1 ते इस एक्सराइज दे नेक्स त्री कोश्चन्स फिफ्थ, सेक्स और सेवन्थ असी इस बाउ शुरू करिए इसी चैनल ते प्यारे विद्यारतियों तो अडियां एट क्लास ना जुड़ियां कुछ और प्लेलिस भी आगिया हन् तुस्यों भी जरूर देखो एक यह एट मैथ नोट्स जन्विश मैथ दे कॉंसेप्स नो डेटेल भी समझाया गया है एक यह एट पिक्चर ऑफ बेक्टीरिया इन लार्ज 60,000 टाइमस अटेंस अर लेंग्ध ऑफ 3 सेंटीमीटर जो तो पर जूम कीता उन्हों जूम आउट कीता ठीक है वट इस दी लेंग्ध ऑबेक्टीरिया इफ इस इन लार्ज 10,000 टाइमस ओनली सो बच्चे जिवें की तो पहले क्या की एक्स वाई दे चक्कर विच नहीं पहना एको पिक्चर फ़र पी लालांगे ते एल फ़र लेंग्ध लांगे ठीक है सो एक फाइंड़ की करना है लेंग्ध ऑफ बेक्टीरिया सो असी लेंग्ध नो जड़ा है ना उन लेफ्ट साइट ते रखांगे पहले बड़ी कॉमन सेंस है जिनना असी बेक्टीरिय दी पिक्चर नो इलाज करी जा मांगे ओधी लेंग्ध नी लंबी हों दी जाएगी ठीक है ना तो देरेक्ट परपोर्शन बिट्वें पिक्चर एंड लेंग्ध और बेक्टीरिया मेंस मोर दी इलार्जमेंट मोर दी जो फांड की करना है वहत्टीरिय दी लेंग्ध वा इड बेक्र लेंग्ध बिटीर्वी डेंग्ध फांड नी है जो लेंग्ध नो लेफ्सेय टर रखा पर अनी सौपोर्श लन जुगल तू किना 3 सेंटिमिटर एंड पी औन पिक्चर लांगे यड़ेंगे यडिस 60 ऊजन time and L2 is question mark and P2 is 10,000 ठीक है जी और बच्चों विकॉज विकॉज दियार इन डिरेक्ट पर्पोर्शन सो डिरेक्ट पर्पोर्शन होवे ते की गरीद है L2 upon P2 is equal to L2 upon L1 upon P1 जो find out करना है उन्हों उपर रखना है मैं P2 upon L2 भी लिख सकता है P2 upon L2 is equal to P1 upon L1 परोधना करके फैदा नहीं वो डिनोमिनेटर विच आएगा ते फिर प्रॉस मॉलिटिप्लाइ करके मेरा स्टेप ज्यादा होजेगा इन अडर तो सिंप्लिफाइए एंड सेव टाइम मैं तहां तो अन्हों करें जड़ी क्वांट L2 upon P2 is equal to L1 upon P1 so is equal to और L2 यह नो लाग राख रहना है so P2 इत्थे चला जाएगा so यह अब जाएगा L1 into P2 upon P1 होने जी वैल्यूस पर दांगे L1 is 3 P2 is 10,000 and P1 is 60,000 so बच्चो ऐए कट्या गया 4 0s ते 4 0 कट्या गया so करना की लाग गया कला 3 बंदा 3 3 to the 6 1 by 2 रह गया so 1 by 2 is equal to 0.5 ऐसाद आंसर आगया that is if the bacteria is enlarged 10,000 times the length of bacteria is 0.5 cm next question question number 6 a bus travels 40 km in 30 minutes if the speed of the bus remains same how far can it travel in 3 hours इस question नो उसी 2-3 करांगे और तुसी अपना देख लोगा है किस तरह how you can approach this question in two ways ठीक है so बच्च वादे बड़ा common sense अला question है it is a case of direct proportion more time means more distance traveled अगर मैं अद्धा केंटा 3 km चल के जनना ते ही केंटा मैं किना ट्रावल करांगा 6 km जमागा so more time a bus travels more distance it will cover ठीक है so more time means more distance traveled so there is direct proportion between time and distance because more time more distance less time less distance जदो इस तरह होए ते वही से there is direct proportion between these two quantities time and distance so find out की करना है किन्दे if the speed of the bus remains same how far can it travel इसी distance find out करना है so distance for d d for distance इन्हों लेफ्टे रखा होए suppose d1 is equal to 40 km 40 km d distance ठीक है and t time 30 minutes करेको 30 minutes and d2 question mark find out करना है and t2 is equal to 3 hours उन्हों बच्चों इते रड़ा चेंज करना पर गारेको त्याना रखना है इते 30 minutes आगा है इते 30 minutes आगा है इते 3 hours आगा है it means ऐह दोनों units सेम उन्हों चाहिए है so 3 hours नू 60 ना multiply करके 180 minutes करांगे 3 hours is equal to 180 minutes ठीक है and because they are in direct proportion so d2 upon t2 जड़ी quantity find out करनी है उन्हों numerator वीच रखना है और left side से रखना है d2 upon t2 is equal to d1 upon t1 और d2 find out करना है so d2 is equal to at t2 इदर चला जाएगा so d1 into t2 divided by t1 putting the values d1 is equal to 40 t2 is equal to 180 and t1 is equal to 30 so बच्चे हो आए देखो आए जीरो आए जीरो कट गया थे 3 6 दा 18 so 40 into 6 6 0 0 6 4 the 24 240 km साड़ा आगे answer thus the bus can travel 240 km in 3 hours और बच्चे हो इन्हों दूसरे तरीके ना भी कर सकते है instead of changing 3 hours into minutes I can change 30 minutes into 0.5 hours और देखे किसना करना है so second method है जो कि बच्चे तानों दोनों तरीके आने चाहिए ने और है समझ लेना चाहिए कि no matter which way you follow the answer same आएगा उन्हें तो सारी चीज सेम हैंगी है only thing is इते मैं hours नूं hours रहें देता है 30 minutes तो मैं की करता है change करता है 30 minutes is equal to 0.5 hours 30 minutes half an hour and half hour is 0.5 hours पुन असी फेरो यू करांगे उन्हें वेल्यूस पादांगे इते दीवन इस उकल to 40 ते T2 is equal to 3.0 मैं करता है क्योंकि बच्चों इते डेसीमल तो बाद एक डिजिट आगा है ज़े देना एडी value कोई change नहीं होएगी पर इता मतला है होएगी है एडेसीमल ते डेसीमल कैंसल हो जाएगा ते इते बन जाएगा 30 इते बन जाएगा 5 तो 5 बन दा 5 5 6 दा 30 तो आदे गा 40 इंटो 6 अगें 600 6 4 दा 24 तो 40 किलो मेटर सो सदांसर आगया दस दी बस केंट ट्रेवल 240 किलो मेटर इन 3 आवर्स हो नेक्स कुश्टन देखिए नेक्स कुश्टन भी बच्चो डिरेक्ट परपोर्शन देगा है दी वेट ओफ कंटी 5 प्रेशियस स्टोंस इस 50 ग्रैम्स कहना कि पच्ची जड़े रतन आगेने या लाल आगेने या पुखरा आगेने उन्हादा पाहर पजागरा मेंगा है ठीक है तेने हो मैनी प्रेशियस स्टोंस ऑफ दी सेम टाइप वुड़ वेग 4,500 ग्रांज अगर मलकी अगर इही स्टोंस 4,500 ग्रांज दे वेट दे होन ते उनना दी गिंती किन्नी होईगी सेम टाइप दे और बच्चो देखो ए नेचरली कर ले अगर दो सेव उन गे एंग जाए ठीक है so there is direct proportion between weight and the stones numbers जिनने ज्यादा स्टोर्न होंगे उनना ज्यादा विट होएगा जिनने कट स्टोन होंगे उनना कट वेट होएगा इट मेंस दिर इस सोफ डियर्ट पर पोर्पोर्शन किन्यों आप गार मैने प्रेशियस स्टोंस किन्ने होंगे so number और पूरा जोड़ा मिल जाएगा वन दा व दा टी वन दा टी वन दा अलवन दा सारा जोड़ा पहला बन जानला है तो एन वन इस्कुल तो 25 ते जो चीज फान्ड रोड़ने लेफ्ट साइड तर रखो ठीक है और ना कन्फूजन नहीं वहेगा गलती नहीं वही ते स्टोंस ता लिखलो पार वेट सो ड़ली वन इसकुल तो 50 ग्राम्स एक है तो इसी स्वालक जाएगा तो एक है न वन इसी फानड वेट पार वी व्यट पामागे, N1 is equal to 25, and W2 is equal to 4500, and W1 is equal to 50, so 50 थे पार था, मुझन बच्चो रेखो, 80 की किता, एक 0 नाण, एक 0 एगया, ते 5 नाइन दा, 45 ते 5 जरो जरो, 25 इस तरह जाए गया, ते आगया 90, तो भी 0 ना 0 गया, 9 55 ते 900 90 आगया, ठीके, 25 इंटु 9 किना दा है, 225, मैं तो पहले ही गया, 25 ते टेवल जाद कर लो, बड़ा असान है गया, ते बड़ा टोड़ा काम है, 25 इंटु 9 इस 225 ते एक 0 लागया, देखो, पच्ची कम पच्ची, पच्ची रुना पजा, पच्ची जरो, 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 अंसर, शो ऐसी पहरे विद्यार्थी हो, पर दे कोस्टेंस 5, 6 and 7, के तुसी इसी तरह नेवनार, उच्छानार, अनिशासनार अपनी प्लाई करी चलो ए अगले वीडियो तक लेए रब राखा ट्वाड़ा सार्यां दा बहुत बहुत तनवार्थ